पनीर बनाने जा रहा हूँ। देखो मटर को फ्राई कर रहा हूँ।
ललका
ठीक है, अभी फ्राई करने के लिए डाल दिया हूँ दोस्तों। आज मटर पनीर बना रहे हैं।
ऊपर का ललका लग रहा है ऊपर का
ये हमारा मटर है और इधर देखो पनीर का पाकिट ला के रखे हैं। अभी इसको भी निकाल के लाएँगे, धोएँगे, फ्राई करेंगे फिर दोस्तों।
ठीक बा।
ये देखो दोस्तों हमारा पनीर है और ये हमारा मटर फ्राई हो रहा है। दोस्तों हमारा मटर फ्राई हो चुका है, अब इसको निकालने जा रहे हैं। ये हमारा देखो पनीर है, ये मटर। आज मटर आलू पनीर बनाएँगे। देखो दोस्तों हल्का पनीर को फ्राई कर रहा हूँ। क्या फ्राई, पनीर थोड़ा फ्राई हो जाता है, थोड़ा टाइट हो जाता है, कड़क हो जाता है तो फूकता नहीं। आप ऐसे भी बना सकते हैं सब्जी। आपका मन अगर करे फ्राई करने के लिए तो करो, नहीं तो नहीं करो, कोई मुश्किल नहीं है। ऐसे फ्राई करने से हमारा पनीर टूटता नहीं, थोड़ा कड़क हो जाता है। देखो हम इसमें आलू भी डाल रहे हैं, इसको भी फ्राई किए हैं दोस्तों। देखो बहुत अच्छी तरह फ्राई हो गया हमारा आलू। पनीर में आलू भी डालेंगे दोस्तों। इसको छोटा छोटा पीस कट कर लिए हैं, दो आलू लिए थे। हमारा आलू फ्राई हो चुका है।
तो देखो दोस्तों तो हमारा तेल गरम हो चुका अभी इसमें जीरे का तड़का मारने जा रहे हैं और इसमें थोड़ा कलौंजी भी डालेंगे। अभी इसमें प्याज भी डालेंगे। इसको थोड़ा चला लेंगे। ये देखो दोस्तों, हमारा प्याज गल चुका है। अब इसमें हरा मिर्ची डालेंगे। दोस्तों, अभी इसमें टमाटर भी डाल रहे हैं और इसको थोड़ा चला लेंगे, फिर हमारा टमाटर गल जाएगा। तो इसमें मसाला डालेंगे। दोस्तों, इसमें थोड़ा दोस्तों पानी भी डालेंगे ताकि हमारा मसाला पकड़े नहीं। और थोड़ा चला देंगे इसको तो धीरे धीरे पकते रहेगा। अभी दोस्तों हमारा मसाला पक चुका है, देखो। अभी इसके अंदर आलू छोड़ूँगा।
अब इसको थोड़ा पका देंगे। ये मटर भी डालने जा रहा हूँ। ये देखो मटर है हमारा। अब इसको चला लेंगे थोड़ा। दोस्तों लगभग लगभग हमारी सब्ज़ी पक चुकी है। अब इसमें पनीर डाल रहा हूँ। लहसुन का पेस्ट भी डाला दोस्तों, उसका वीडियो नहीं बना पाया, उसके लिए सॉरी बोल रहा हूँ। देखो मटर पनीर, आलू मटर पनीर, तीन चीज़ का सब्जी बना रहा हूँ मिक्स। खाली मटर पनीर नहीं है दोस्तों, आलू भी डाला इसमें। अब इसको 10 मिनट के लिए ढक दिए, उसके बाद फिर हमारा सब्जी पक चुका है। तो हमारी सब्जी पक चुकी है, इसमें देखो धनिया भी डाल दिया हूँ। हमारी सब्जी रेडी है, बहुत टेस्टी बना है, जिसको खाना आ जाए फटाफट। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, बाय, टाटा।